हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Vishal और अगर आप भारतीय रेलवे से जुड़ी जानकारी सरल भाषा में जानना चाहते हैं तो आप एकदम सही जगह पर आए हैं। और दोस्तों, new rishikesh railway station बनकर तैयार हो गया है और आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने जा रहा हूं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। चार धाम यात्रा रेल मार्ग का पहला स्टेशन योगनगरी न्यू ऋषिकेश बनकर तैयार हो गया है। ये स्टेशन गंगा नदी से थोड़ा हटकर पहाड़ों के बीच बनाया गया है। रेल प्रशासन ने विश्व स्तरीय रेलवे स्टेशन बनाने में सफलता प्राप्त की है। इसमें रेलवे ने 600 मीटर लंबाई वाले तीन प्लेटफॉर्म तैयार किए हैं। पहाड़ के मनोहरी दृश्य यात्रियों को दिखाई दे सके, इसके लिए प्लेटफॉर्म के दोनों छोर पर ऊपर शेड नहीं बनाए गए हैं। ट्रेन का इंतज़ार करने वाले यात्री कुर्सी पर बैठकर आराम से पहाड़ के मनोरम दृश्य देख पाएंगे। प्लेटफॉर्म पर जहां शेड लगा हुआ है, वहां यात्रियों के लिए विशेष सुविधा की व्यवस्था की गई है। 325 वर्ग मीटर क्षेत्र का वेटिंग हॉल बनाया गया है, जिसमें एसी की व्यवस्था भी की गई है। कोच की सफाई करने के लिए ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन सिस्टम लगाया गया है। कोचों में पानी भरने की विशेष व्यवस्था भी की गई है। एक से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए स्वचालित सीढ़ी व लिफ्ट की व्यवस्था भी की गई है। यहाँ यात्रियों के लिए विश्राम गृह भी बनाया गया है। इसमें स्टार थ्री होटल के समान सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसका संचालन आईआरसीटीसी द्वारा किया जाएगा। सर्कुलेटिंग एरिया को काफ़ी बढ़िया बनाया गया है। यात्रियों के वाहनों के आने के लिए काफ़ी चौड़ी सड़क का निर्माण किया गया है। बीच में पार्क भी बनाया गया है। इसके बीच में भगवान शंकर की बड़ी मूर्ति लगाई गई है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपको ऐसे वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।